नमस्कार दोस्तों, यहाँ पर NTPC लिमिटेड शेयर में हमें एक बहुत ही अमेजिंग पैटर्न फॉर्म होता हुआ दिखाई दे रहा है। आप यहाँ पर देख सकते हो इस शेयर में एक cup and handle pattern form हो रहा है। ये जो शेप है ये कप का शेप है और ये शेप हैंडल है। तो आज के वीडियो में हम करने वाले हैं NTPC लिमिटेड शेयर का Technical_analysis और देखेंगे कि क्या इस शेयर में यहाँ से तेज़ी आएगी या फिर कोई बड़ी गिरावट आने वाली है। इस शेयर को अभी हमें बाय करना चाहिए या फिर सेल करना चाहिए। और अंत में हम देखेंगे कि इस शेयर में हमारे शॉर्ट टर्म टारगेट्स क्या रह सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले अगर बात आती है इस शेयर में सपोर्ट की, तो यहाँ पर आप देखो इस शेयर में जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट है वो है 110 रुपीज़ का लेवल। और दोस्तों ये इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि यहाँ पर आप देखो पहले इस शेयर ने इस जोन में इधर रेजिस्टेंस फेस किया था और उसके बाद इस शेयर ने इस रेजिस्टेंस को ब्रेक किया और अब जब गिरावट चल रही है तो ये शेयर इसी लेवल पर सपोर्ट ले रहा है। इसलिए दोस्तों 110 रुपीज़ का लेवल NTPC लिमिटेड के लिए एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है। आइए अब हम देख लेते हैं इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल को। तो दोस्तों अगर बात आती है रेजिस्टेंस की, तो यहाँ पर आप देखो कि इस शेयर में इस प्राइस से लेके इस प्राइस तक कंटिन्यूस अप ट्रेंड ही चालू था, पर जैसे इस शेयर का प्राइस इस जोन में आया, मतलब 114.70 रुपीस के इधर आया, उसके बाद ही इस शेयर में गिरावट आ गई। और अब जब इस शेयर में यहाँ से यहाँ तक तेज़ी चल रही थी तभी भी इस शेयर ने सेम जोन में रेजिस्टेंस फेस किया और वापस गिरावट आ गई। दोस्तों जब जब ये शेयर इस जोन में ट्रेड कर रहा था तभी मैंने कहा था कि अगर आपको इस शेयर में खरीदारी करनी है तो तभी खरीदारी करो जब ये शेयर इस जोन को तोड़ता है, नहीं तो इस शेयर में गिरावट आ जाएगी। और आप यहाँ पर देख सकते हो तीन चार दिनों से इस शेयर में लगातार गिरावट ही चल रही है। आइए अब हम देख लेते हैं इस शेयर में कुछ इंपॉर्टेंट टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें क्या सिग्नल दे रहे हैं। तो दोस्तों यहाँ पर मैं दो इंपॉर्टेंट इंडिकेटर को लगाऊंगा। जो सबसे पहला इंडिकेटर है वो है MACD। अगर बात आती है MACD की, तो यहाँ पर आप देखो MACD में लगातार पॉजिटिव हिस्टोग्राम जनरेट हो रहे हैं। और अगर बात आती है RSI की, तो RSI भी बुलिश है। दोनों टेक्निकल इंडिकेटर्स हमें बाय का सिग्नल दे रहे हैं। आइए अब हम देख लेते हैं मैं इस शेयर में कब एंट्री लूँगा और मेरे क्या टारगेट्स रहेंगे। तो दोस्तों अगर बात आती है खरीदारी की, तो यहाँ पर अगर ये शेयर, ये जो cup and handle pattern form हुआ है, इसका अगर ये शेयर ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है तो इस शेयर में यहाँ से एक अच्छी तेज़ी आने की संभावना रहेगी। पर दोस्तों अगर ये शेयर इसका नीचे की तरफ ब्रेकडाउन देता है तो इस शेयर में यहाँ से बड़ी गिरावट आने की संभावना रहेगी। तो मैं इस शेयर को कब बाय करूँगा, मेरा जो एंट्री रहेगा वो रहेगा 114.70 रुपीज़ के बाद में। अगर दोस्तों ये शेयर इस रेजिस्टेंस को तोड़ देता है और इसके ऊपर टिक जाता है तो मैं इस शेयर में इधर से एंट्री ले लूँगा। और अगर बात आती है स्टॉप लॉस की, तो मेरा स्टॉप लॉस रहेगा 110 रुपीज़ का। अगर आपके पास ऑलरेडी कोई होल्डिंग है तो आप इस शेयर को होल्ड कर सकते हो। और अगर बात आती है इस शेयर में टारगेट की, तो यहाँ पर हमारे जो सबसे शॉर्ट टर्म टारगेट्स रहेंगे वो रहेंगे इस शेयर में 130 से लेके 140 रुपीज़ तक के। मिड टर्म में ये शेयर हमें 150 से 170 रुपीज़ तक के टारगेट्स अचीव करता हुआ दिखाई दे सकता है। पर दोस्तों यहाँ पर इस शेयर का ब्रेकआउट होना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो इस शेयर में यहाँ से वापस गिरावट आ जाएगी। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। इस शेयर में मेरी कोई भी बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। धन्यवाद।